अगर आपको अपने वीडियो को कहीं पे होस्ट करना है तो it is not easy. Majority people पता है क्या करते हैं, उसको होस्ट कर देते हैं अपने शेयर्ड होस्टिंग पे, जैसे कि होस्टिंगर हो गया। अब वहाँ पे वो वीडियो को अपलोड तो कर देते हैं, बट उसके अलग लाखों प्रॉब्लम्स आ जाती है, लाखों नहीं कुछ प्रॉब्लम्स आ जाती है। मेनली जो प्रॉब्लम्स है वो है एक तो स्पीड के इश्यूज आ जाते हैं और प्रोसेसिंग में दिक्कत जाती है, वो अलग-अलग फाइल फाइल में कन्वर्ट नहीं होता है, security के इश्यूज आते हैं। एंड जो सबसे बड़ा मेजर इशू आता है वो ये होता है कि आपकी जो शेयर्ड होस्टिंग है, आपका जो ब्लॉग है, आपकी जो वेबसाइट है, उसका जो लोड रहता है वो सब चला जाता है कहाँ पर, वीडियो को प्रोसेस करने में। एंड बिकॉज ऑफ दैट जो आपकी मेन वेबसाइट रहती है वो ट्रैफिक हैंडल नहीं कर पाएगी। तो अब यहाँ पे क्या करना चाहिए, यहाँ पर आपको यूज़ करना चाहिए एक स्पेसिफिक होस्टिंग सर्विस का जो कि बनाई गई है सिर्फ वीडियो को होस्ट करने के लिए। एंड आज मैं एक ऐसी video hosting सर्विस के बारे में बात करने वाला हूँ जिसका नाम है VdoCipher. ये एक secure video hosting है। मीन्स इनका जो मेन पर्पस रहता है वो ये रहता है कि आपके वीडियोस को कोई ईजिली कॉपी नहीं कर पाए। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं वेब होस्टिंग, video hosting से रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियोस बनाता रहता हूँ। मैंने बहुत सारा कुछ यहाँ पर यूज़ किया हुआ है, उसके बेसिस पर आज मैं आपको VdoCipher का एक रिव्यू देने वाला हूँ कि क्या वो अच्छा है, क्या इसमें प्रॉब्लम हो सकती है, इज़ इट वर्थ इट, और इसको कैसे यूज़ करना है, सब कुछ मैं बताऊंगा आज के इस वीडियो में। तो बिना किसी डिले के स्टार्ट करते हैं। सो ये रहा यहाँ पर इसका interface, कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा। यहाँ पर आपको सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। सबसे पहले हम लोग चलते हैं अपलोड के ऊपर। जैसे ही आप लोग अपलोड पे क्लिक करोगे कुछ इस तरह का interface आ जाएगा। You can select your file from here. एक और चीज़ ये भी है कि you can import it, import from Dropbox, Google Drive, URL. Video settings के बारे में बात करूं तो वो यहाँ पर आपको वीडियो में एडिट पर ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर सारी video settings आ जाएगी, नेम, डिस्क्रिप्शन, टैग्स, ये आप लोग एसईओ के लिए डाल सकते हैं। You can have a thumbnail as well for your video and then subtitles in different languages, you can upload that. और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रहेगा यहाँ पे फाइल्स की कितनी फाइल्स यहाँ पे बनी हैं। जैसे मेरा ओरिजिनल वीडियो था अराउंड 3.5 GB का, लेकिन ये टोटल स्पेस जो ले रहा है वो ले रहा है 4.7 GB की। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इसने फुल HD वाला भी बनाया है, 720p का भी एक वर्जन है, 360p का भी वर्जन है। तो ये सारे वर्जन बनाने में इसको यहाँ पर अलग अलग ये टोटल स्टोरेज इसने कंज्यूम किया है। एंड देन security सेटिंग्स पे मैं बाद में आऊँगा। और उसके बाद आप लोग यहाँ पे चैप्टर्स भी ऐड कर सकते हो। चैप्टर्स जैसे यूट्यूब पर अभी आपको यहाँ पे नीचे दिख रहे होंगे, अलग अलग मैंने सेगमेंट के चैप्टर्स बनाए हुए हैं, वैसे ही आप लोग इन वीडियोस के लिए भी यहाँ पर चैप्टर ऐड कर सकते हो। जैसे ये जो दिख रहा है यहाँ पर ये ये जो दो सेगमेंट है, these are chapters. Video preview के बारे में बात करें तो पहले एम्बेड देख लेते हैं हम लोग। एम्बेडिंग में यहाँ पर आपको डिफरेंट ऑप्शंस मिल जाते हैं। We can embed from here, जिसमें जो मुझे सबसे अच्छा लगा है वो है आई फ्रेम इनका। आई फ्रेम में बहुत सारी यहाँ पे सेटिंग्स आप लोग खुद यहाँ पे कर सकते हो। एंड देन नेटिव इंटीग्रेशन है विथ एंड्रॉयड एंड आईओएस, अलग अलग लाइब्रेरीज भी है यहाँ पे, रिएक्ट नेटिव, फ्लटर। तो मेन यहाँ पे सारी लाइब्रेरीज के लिए आपको नेटिव इंटीग्रेशन मिल जाएगा, विच इज़ रियली गुड. और उसके बाद अगर आपको प्लेयर की सेटिंग्स में वगैरह चेंज करना है तो you can do it from here. Custom player पे जा करके you can have your own custom player, जैसे ऐड कस्टम प्लेयर, मैं यहाँ पे डेमो कर देता हूँ। एंड देन फॉरवर्ड बटन देना है कि नहीं देना है, बैकवर्ड बटन देना है कि नहीं देना है, स्किप ड्यूरेशन क्या रहेगी, स्पीड कंट्रोल्स कितने रहेंगे, 1.5x, 1x, 2x। वैसे आप लोग ये वीडियो कौन से एक्स में देख रहे हो, 1.5x? Do let me know in the comment section below.
और show captions control, enable caption search, show progress bar, ये सब यहाँ पर आपको दिख जाएंगे। ये जो आपको यहाँ पे सेटिंग्स दिख रही है ना, these are the settings. Caption चाहिए कि नहीं चाहिए, कैप्शन सर्च चाहिए कि नहीं चाहिए, this is a new and interesting feature. और क्या कलर रहेगा, जैसे रेड है तो यहाँ पर अगर आपको कलर चेंज करना है यू कैन डू दैट। तो यहाँ से बेसिकली आप लोग अपने प्लेयर को कस्टमाइज़ कर सकते हो। आई क्लिक सेव और यहाँ पर डेमो प्लेयर मेरा डिफ़ॉल्ट रहेगा, मेक डेमो एज डिफ़ॉल्ट। बढ़िया। तो वीडियो अपलोड भी बढ़िया है, प्रीव्यू भी बढ़िया है, क्योंकि यहाँ पे सीडीएन भी है, तो स्पीड आपको ऑल ओवर द ग्लोब अच्छी मिलेगी। अब आते हैं इसके मेन, अ, पॉइंट पे कि इसकी security कैसी है। It is a secure video hosting, उसका मतलब क्या है। सबसे पहले यहाँ पे रहता है DRM encryption. For example जैसे ये वीडियो है, I will try to embed this video. अभी हम लोग यहाँ पे इसको एम्बेड कोड इसका जनरेट करते हैं, कॉपी करता हूँ मैं इसको, यहाँ पे फिलहाल के लिए डाल देता हूँ just to show you guys. I click run. अब ये यहाँ पर आपको दिख रहा है, राइट। जैसे ही मैं इसको प्ले करूँगा
बट हम एफिलिएट का जो काम कर रहे थे उस समय
ये अब आपको नहीं दिखेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो रही है। तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग की वजह से जो भी वीडियो है वो नहीं प्ले होगा, वो इस तरीके से ब्लैंक हो जाएगा ताकि कोई उसको यहाँ पे कॉपी नहीं कर पाए, ताकि कोई इसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग नहीं कर पाए। फॉर एग्जांपल मैं भी आपको यहाँ पर शो भी करता हूँ। Let me turn this screen recording off और हम लोग यहाँ पे मोबाइल पे चलते हैं। मैं इसका कैमरा ऑन करता हूँ, कैमरा वीडियो, अभी ये रहा video and now it will play.
एफिलिएट का काम करते करते।
तो देखो ये अभी चल रहा है यहाँ पर, इससे पहले ये काम नहीं कर रहा था। और यहाँ पर आपको आईओएस में भी DRM encryption का मिल जाता है। यहाँ पर आपको आईओएस के लिए एक fair play DRM application process करना पड़ेगा एप्पल से, जिसको आपको एप्पल को यहाँ पे रीच आउट करना पड़ेगा, अपने आइडिया के बारे में बताना पड़ेगा, फिर वो आपको यहाँ पर फेयर प्ले DRM एप्लीकेशन देंगे। Security सेटिंग में जो नेक्स्ट चीज़ मुझे अच्छी लगी है वो है यूआरएल वाइट लिस्टिंग, कि मैं चाहता हूँ कि सिर्फ ये Kripesh Adwani डॉट कॉम पर ही वीडियो चले और कहीं पे नहीं चले। तो अगर ये कहीं और पे इस वेबसाइट, इस वीडियो को होस्ट किया जाएगा या कॉपी करके डाला जाएगा, वो रन नहीं करेगा। This is good. Second, I can just block countries या स्पेसिफिक I T, I P address, मैं यहाँ पर उसको इजीली ब्लॉक कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ कि पाकिस्तान से जो भी है उनको ये वाले वीडियो नहीं दिखे, Bangladesh, United States, I can just select the countries जहाँ पर ये वाले वीडियोस नहीं दिखने चाहिए। तीसरी इंपॉर्टेंट security चीज़ जो मुझे अच्छी लगी है वो है डायनामिक वाटरमार्किंग। जैसे ही आप लोग यहाँ पे एम्बेड पे जाओगे, you can add a watermark, ठीक है। यहाँ पर आप लोग डाल सकते हो अपना नाम, कॉपीराइट कृपेश, और ये आईपी एड्रेस और टाइम उसमें यहाँ पे वीडियो पे अलग-अलग जगह पे प्लेस करता रहेगा। और यहाँ पे you can set the colour, opacity थोड़ी यहाँ पे डार्क कर देते हैं, and then generate embed code, copy, अब यहाँ पर आपको ये वीडियो तो नहीं दिखेगा, लेकिन यू कैन सी कि डायनामिक वाटरमार्किंग कैसे यहाँ पे वर्क करती है। ये दिख रहा है कॉपीराइट कृपेश, यहाँ पे टाइम स्टैम्प आ रहा है, आईपी एड्रेस आ रहा है, ये ऑटोमेटिकली डिस्प्ले करता रहेगा हर वीडियो में। तो अगर कोई चाहे भी इसको इस तरीके से कॉपी करना या मोबाइल से रिकॉर्ड करना तो भी यहाँ पर हमारे watermarks आ जाएंगे अलग अलग जगह पे। तो security में तो यहाँ पर पूरा कवरेज हमें मिला हुआ है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग इसके live-streaming पे, जो यहाँ पे नई चीज़ आई है। यहाँ पर उसके लिए आपको ओबीएस वगैरह सेटअप करना पड़ेगा। I am not a big fan of their live streaming yet, उसमें अभी DRM encryption नहीं है, बट ये लोग बहुत ही जल्दी इस पर भी DRM encryption लाने वाले हैं। तो आज के लिए मैं यहाँ पे DRM live-streaming को ज़्यादा कवर नहीं करूँगा। Once they have that DRM encryption then we will look at this. And live streaming का प्रोसेस भी यहाँ पे बहुत ईजी नहीं है, आपको ओबीएस स्टूडियो के थ्रू यहाँ पे सेटअप करना पड़ेगा। तो इट इज़ क्वाइट थोड़ा यहाँ पे बिगनर फ्रेंडली नहीं है ये। नेक्स्ट है हमारे पास analytics. यहाँ पर आपको सारी मेजर चीज़ें मिल जाएगी, बैंडविड्थ कितनी कंज्यूम हो रही है, स्टोरेज कितनी कंज्यूम हुई है, आपके प्लान में कितनी बची हुई है, कौन से यहाँ पे वीडियोस पे व्यूज़ आ रहे हैं और कितने मिनट तक उसको देखा गया है, वो सब यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें मिल जाएगी। और अगर आपको डिटेल्ड analytics चाहिए कि watch time tracking, user device analytics, ये सब भी आपको चाहिए तो आई थिंक ये प्रो प्लान में रहेगा। मेरा प्लान यहाँ पे थोड़ा सस्ता वाला है। प्राइसिंग के बारे में बात करी जाए तो यहाँ पर इनका कोई फ्री प्लान नहीं है और ना ही कोई मंथली प्लान है, they have just yearly plans. यहाँ पर आप लोग सीधे डॉलर फिफ्टी दो एक साल का and you will get two hundred G B bandwidth और फिफ्टी जी बी स्टोरेज है। Two hundred G B bandwidth एक महीने की नहीं है, पूरे साल की। तो if you just want to test it out, this is the plan which you can use to test it out. और जो बाकी प्लान्स है, it is value for money in my opinion. One forty nine for year for around thousand G B of bandwidth, it is good. लेकिन यहाँ पे स्टोरेज कम है, स्टोरेज हंड्रेड जी बी है, मेरे हिसाब से थोड़ी और यहाँ पे ज़्यादा हो सकती थी। बट बिकॉज यहाँ पर आपको ये भी कंसिडर करना पड़ेगा कि अगर आप लोग तीन जी बी का वीडियो अपलोड कर रहे हो तो that will be around four point five या फाइव जी बी उस तक वो जा सकता है। तो जो भी आप लोग वीडियोज़ यहाँ पर अपलोड करोगे उससे स्टोरेज थोड़ी यहाँ पर हायर साइड पे रहेगी। But that being said, it is still a very good and affordable pricing with the kind of features they are providing. जैसे आपको इनके स्टार्टर प्लान पर ही मेनली जो भी यहाँ पर मैंने आपको फीचर्स बताए हैं वो सब यहाँ पर आपको इनके स्टार्टर प्लान पे मिल जाएंगे। Only major differentiating differentiating factor will be कि आईओएस और अगर आपको एंड्रॉयड ऐप करना है तो उसके लिए आपको इनके वैल्यू प्लान पे मिलेगा, which is still a good value in my opinion. So overall यहाँ पर इनकी प्राइसिंग अच्छी है। सपोर्ट की बात करें तो लाइव चैट नहीं है, सिर्फ यहाँ पे टिकट सिस्टम है। अगर लाइव चैट भी होता तो that would have been better. तो अब अगर मैं इसकी कुछ प्रोज के बारे में बात करूं तो security यहाँ पर आपको टॉप नॉच मिल जाती है। काफ़ी सारे security के फीचर्स हैं, मैक के लिए, आईओएस के लिए, एंड्रॉयड के लिए, हर डिवाइस के लिए they have enough security features. Speed काफ़ी अच्छी है, अपलोड की भी डाउनलोड की भी, they have C D N all over the globe. Preview options इनके बढ़िया है, कस्टम प्लेयर का सपोर्ट मिल जाता है and they do have affordable plans as well. अब कॉन्स के बारे में अगर मैं बात करूँ तो ऐसा कुछ मेजर कॉन मुझे नहीं मिला है। एक जो है वो live-streaming का है, live-streaming अभी तक यहाँ पे DRM सपोर्ट नहीं है और थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो सकता है फॉर बिगनर्स।
Now summing this up, if you are a content creator या अगर आप लोग कोर्स सेल करते हो, if you are teacher, if you are using any LMS platform, चाहे वो वर्डप्रेस हो, टीचेबल, थिंकिफिक या कहीं पर भी अगर आप कोई भी LMS platform use कर रहे हो, आप लोग चाहते हो कि आपके वीडियोस को कोई कॉपी नहीं करे, आप लोग अपने वीडियो को यहाँ पे सिक्योर बनाना चाहते हो, तो I think this is a perfect video hosting option in secure video hosting for the price that it comes at. It is a great option. और अगर आप लोग श्योर नहीं हो कि इसको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, तो एक बार इसको यूज़ करके आप लोग देख ही लो। यहाँ पे फ्री ट्रायल का ऑप्शन है, नीचे दिए गए लिंक से आप लोग चले जाना, फ्री ट्रायल आपको मिल जाएगा बिना किसी क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स डाले हुए। तो एक महीना यहाँ पर आप लोग इसको ईजिली यूज़ कर पाओगे। फाइव जी बी की बैंडविड्थ मिल जाती है आपको फॉर वन मंथ, जिसमें आप लोग इजीली इसको ट्रायल आउट करके देख सकते हो if it is worth your money और नॉट. सो अगर वीडियो को होस्ट करना है तो VdoCipher देख लो। यहाँ if you want to host your website और ब्लॉग तो you can watch my best hosting वाला वीडियो, उसमें मैंने सारी होस्टिंग्स को कवर किया है।